हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब। I hope कि आप सब अच्छे होंगे। मैं भी ठीक हूँ। और आज मैं आप लोगों के साथ इस दुपट्टे के साथ Doormat बनाना बताऊंगी। आप लोग दुपट्टे की जगह साड़ी भी यूज़ कर सकते हो और अगर आप चाहो तो आप इसमें चादर का कपड़ा भी यूज़ कर सकते हो, लेकिन चादर का कपड़ा अगर आप यूज़ करोगे तो शायद उतना अच्छा नहीं बनेगा। लेकिन अगर आप चुन्नी का कपड़ा, मतलब दुपट्टा जो होता है वो, और साड़ी यूज़ करोगे तो बहुत अच्छा बनेगा। तो मैंने यहाँ पे ले ली है चुन्नी, बहुत अच्छे साइज़ की है ये, चौड़ाई लंबाई बहुत अच्छी है इसकी और डबल कलर में है, बीच में ये ब्लू कलर है और साइड में क्रीम कलर है। तो इस तरीके से मैंने 4 फोल्ड कर लिया है इसको। अब मैं बराबर से पकड़ के ना इसको चारों फोल्ड बराबर कर लूँगी ताकि अच्छे से ये हो जाए। उसके बाद इसको इस तरीके से रखेंगे लंबाई में। लंबाई के अंदर इसको हमें 3 फोल्ड करने हैं, ठीक है। पहला फोल्ड जो करना है वो आपको इस तरीके से करना है। मैंने क्रीम कपड़ा जो है वो अंदर रखा है क्योंकि वो हल्का कपड़ा है कलर, और ब्लू कपड़ा ऊपर की तरफ रखा है। तो दूसरा फोल्ड मैंने इस तरीके से किया तो ये 3 लेयर में हो गया है, यानी कि 4 लेयर में पहले था और 4 4 4 12 हो गए। अभी ये 3 फोल्ड होने के बाद 12 लेयर हो गई कपड़े की। तो अब आपको इसको इस तरीके से कपड़े को किनारी से अंदर करके इस तरीके से इसको हल्का हल्का फोल्ड करना है गोलाई में, रोल रोल करके जैसा होता है ना, और इसको इस तरीके से आपको उठा लेना है। जैसे अगर आप ऐसे उठाओगे ना बहुत आसानी से आप इसको मशीन पे आराम से ले जा सकते हो। उसके बाद आपने जिस तरीके से फोल्ड किया था उसी तरीके से इसको खोल लेना है। किनारे पे सारा किनारा मिला के, मतलब 12 लेयर पूरी इकट्ठी पकड़ के, और आपको ऊपर से इस तरीके से सिलाई लगा देनी है। इसको एक तरफ से लगाया, अब हम इसको दूसरी तरफ से 12 लेयर को सिलाई करेंगे। तो यहाँ पे आपको कोई भी एक्स्ट्रा कपड़ा लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, सिर्फ इसी चुन्नी में ही पूरा Doormat बनके आपका रेडी होने वाला है। तो बहुत अच्छे फ्लफी सा बनेगा, गुदगुदा टाइप का। तो ये बहुत आसान तरीका है एक Doormat को 5 से 10 मिनट के अंदर अपने घर पे ही बनाने में। तो आप इसको देख सकते हो, मैंने ना इसको अच्छे से सिलाई की है। यहाँ धागा मेरा कम पड़ गया था, नीचे फिरकी का ख़त्म हो गया था तो मैंने वो भर लिया। तो अब मैं आपको फिर से बता रही हूँ कि देखिए इसकी 12 लेयर पूरी की पूरी पकड़नी है आपको और इस तरीके से इसको सिलाई लगाना है। सिलाई जो है वो आपको मजबूत लगानी है यहाँ पे। और आप लोग अगर चैनल पे नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। वीडियो कैसा लगता है आप लोग कमेंट में ज़रूर बताइएगा। और इसी तरीके के वीडियोस कोशिश मैं करूँगी कि डेली वीडियोस डालूँ मैं इस चैनल पे, ताकि आप लोगों को डेली ही कोई ना कोई आइडिया मिले और रीयूज़ आप अपने घर की चीज़ों का कर पाएँ। अब दिवाली आ रही है तो बहुत सारे वीडियोस अच्छे अच्छे आने वाले हैं, तो आप लोग जुड़े रहिएगा। ज़्यादा से ज़्यादा वीडियोस को लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना। चैनल पे नए आए हो तो कमेंट करके बताना आप कहाँ से मेरा वीडियो देख रहे हैं।
देखिए इसी तरीके से दो तरफ से मैंने कर लिया, अभी मैं तीसरे तरफ से भी इस तरीके से कर लूँगी सिलाई। अब आपको इसमें बॉर्डर बनाने की कोई आवश्यकता नहीं है क्योंकि इसी सिलाई से आपका एक बॉर्डर भी बन चुका है ऑलरेडी, दिख रहा है आपको। उसके बाद आपको इसको इस तरीके से उतार लिया मैंने, आपको मैं दिखा रही थी कि मैंने तीनों तरफ से कर लिया। अब जो बीच में जो सिलाई हमने की है, मतलब जो कपड़ा है हमारा बीच वाला, उस पर हमें डिज़ाइन बनाना है। तो इस तरीके से मैंने निशान लगाया आपको दिखाने के लिए। मैं अंदाजे से बना रही हूँ, तो इसको आपको थोड़ा थोड़ा जगह छोड़ना है। 1.5-1.5 इंच के आसपास की जगह मैंने छोड़ी है बीच में, और मैं इस तरीके से 1.5-1.5 इंच का कपड़ा ही छोड़ूंगी। मतलब हर सिलाई के बीच में 1.5 इंच का गैप है। 1.5 इंच 1.5 इंच छोड़कर एक एक सिलाई आपको यहाँ पे लगाते जाना है। सिलाई में सीधी सिलाई लगानी है आपको, इसमें कोई मेहनत करने की ज़रूरत नहीं है फालतू की। और अगर आप धागा भी कट करना नहीं चाहते तो इस तरीके से भी कर सकते हो कि यहीं से घुमा दो और फिर एक ही सुई से आप पूरा Doormat रेडी कर लोगे। इसमें कटिंग भी नहीं करनी पड़ेगी आपको धागे की बार बार। तो मैंने ना इसी तरीके के काफ़ी सारे आइडियाज़ ऑलरेडी शेयर किए हुए हैं चैनल पे। बहुत सारे Doormat बनाए हुए हैं, कुछ लोवर्स के, कुछ टी शर्ट्स का यूज़ करके, रीयूज़ करके। तो आप लोग अगर चाहो तो मेरे ही चैनल पे जाके आप बहुत सारे वीडियोस को एंजॉय कर सकते हो और देख सकते हो। तो देखिए यहाँ पे आपको सीधी सीधी सिलाई लगानी है, इसमें कुछ भी एक्स्ट्रा नहीं करना है। ये सिलाई 5 मिनट का ही काम है, ज़्यादा कोई काम नहीं है। पूरे Doormat का जो साइज़ होता है वही साइज़ मैंने लिया है। नॉर्मली जितना चौड़ा मेरा चुन्नी का कपड़ा था उतना चौड़ाई में उतना लंबाई में मैंने ले लिया है पूरा का पूरा। 12 लेयर में कपड़ा है तो थोड़ा सा कपड़ा मोटा ज़रूर है, लेकिन यहाँ पे आपको 16 नंबर की सुई का यूज़ करना है और 16 नंबर की ही सुई सही काम करती है इसमें, सच बताऊँ तो। तो आप लोगों को इसी तरीके से इसको पूरा सिलाई लगाना है, पूरा लास्ट तक स्टिच कर लेना है। और स्टिच करने के बाद ही आपको इसका लुक दिखाऊंगी कि कैसा लुक बनता है। अभी इसमें थोड़ा सा काम और करना है जो कि मैं आपको आगे दिखाती हूँ। तो इसको पूरा सुई को हम उतार लेंगे। ये हमारा प्रॉपर सिल के एक तरीके से रेडी हो गया है। अब हमें बीच में से इस तरीके से कट लगाना है एक लेयर में, धीरे धीरे करके अंदर की 4 से 5 लेयर, 6 लेयर आपको कट कर लेनी है। 6 से ज़्यादा नहीं करनी है, 6 ही करनी है। तो 6 लेयर के आसपास आप कपड़े की कट कर लो। सारे सिलाइयों के बीच में इस तरीके से आपको कट लगाना है। अगर आप चाहो तो आप 1-1 इंच का भी बीच में गैप छोड़ सकते हो, तो आपकी ज़्यादा कटिंग हो जाएगी 1-1 इंच में। लेकिन मैंने यहाँ 1.5-1.5 इंच का किया है। तो सारी लेयर्स में 6 लेयर्स ऊपर वाली जो हैं उन्हीं को कट करना है, उसके अलावा कपड़ा कट नहीं करना। तो इसमें आपको कुछ भी एक्स्ट्रा नीचे सपोर्ट के लिए नहीं चाहिए होगा, क्योंकि नीचे भी कपड़ा जो है बाकी 6 लेयर वो सपोर्ट करेंगी और कहीं पर भी ये फिसलेगा नहीं। कहीं पर भी गीला हो जाए तो आपका सूखने में समय नहीं लगेगा। चुन्नी का कपड़ा है, बहुत जल्दी सूख भी जाएगा। वॉशिंग मशीन में आप इसे धो भी सकते हैं।
है ना। तो काफ़ी अच्छा लुक आ रहा है। डबल कलर का कपड़ा था तो इसलिए ज़्यादा कलर अच्छा उभर के आ रहा है। आप लोग भी चाहो तो डार्क कलर इस तरीके से यूज़ कर सकते हो। आप लोग चाहो तो डबल कलर नहीं है तो दो चुन्नी का आधा आधा कट करके भी यूज़ कर सकते हो। तो 2-3 चुन्नी भी यूज़ हो सकती है इसमें कलर ज़्यादा डालने के लिए। तो काफ़ी सुंदर लुक रेडी हो गया है, आप लोग देख सकते हो कितना सुंदर लग रहा है। इसी तरीके से मैंने इसको सारा लास्ट तक इसी तरीके से कट कर लिया और ऊपर से इस तरीके से हाथ करके फैला देना है आपको। और आप देखिए कितना सुंदर सा Doormat गुदगुदा सा Paydan टाइप बन के रेडी हो गया है, है ना। और पीछे से भी काफ़ी साफ़ सुथरा है। अगर आप आगे से चाहें तो आगे से बिछा लीजिए, पीछे से चाहें तो पीछे से भी बिछा सकते हैं, कुछ बुरा नहीं दिखेगा, अच्छा ही लग रहा है दोनों तरफ से। तो आप लोग बताइए 2 in 1 doormat ready हो चुका है, है ना। आप अब कैसे भी बिछा सकते हो, कैसे भी धो सकते हो, कैसे भी कुछ यूज़ कर सकते हो इस Paydan का। तो आप लोग बताइएगा आपको वीडियो कैसा लगा। अगर वीडियो पसंद आया हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा चैनल को सपोर्ट कीजिएगा। और देख सकते हैं आप बड़े साइज़ का ही बना है। तो चलिए इस वीडियो का एंड करते हैं, मिलते हैं अगले वीडियो के साथ में। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिएगा। Bye, take care.